चलेगा चाल दुश्मन जो उसे नाकाम बनाना है हमें आगे ही जाना है फूल खून में नहाए, कांदो पर जनाजे उठाए लहू से चराख जलाए, फिर भी कदम नहीं डगमगाए साने आर्मी पॉबलिक स्कूल को चार साल मुकमल कौम का देशतगर्दी को जड़ से उखाडने का एहद हम सानिहाए एपिएस को नहीं भूले शोहदा और बहादुर वालिदेन को सलाम देशतगर्दी के खिलाफ जंग की भारी कीमत चुकाई पाकिस्तान को आगे ले जाने के लिए पुर अजम और मुत्तहिद रहना होगा अमन और खुशाली पाकिस्तान की असल मंजल है आर्मी चीफ जनर कमर जवेद बाजबा का पैगांब सानेहा एपियस की चौथी बरसी आईएस पियार का नया तराना जारी होते ही मकबूल हम पुर अजम कौम हैं देरपा अमन और खुशाली की मंजल जरूर पालेंगे दुश्मन कभी कामयाब नहीं होगा मेजर जनरल आसिफ खफूर का ठ्वीट सानेहा एपियस के शहदा को खेराज राकीद पेश आर्मी पाबलिक स्कूल पिशावर में गार्ड ओफ आनर गवरनर और कोर्ड कमांडर समेट आला हुकाम की तकरीब में शिरकत यादगारे शहदा पर फूल चड़ाए कोईटा में रैली शहरियों की बड़ी तादात शरी चार साल होनी को है कि उसामा हमसे बिच्ड़ा है और वो दिन एक क्यामत की तरह का दिन हम पे गुजरे है इद के मौके पर पहले जोगी होता था कि नमास पढ़के बाई और बाबा वगएरा घर आते थे और हमसे मिला करते थे हीद के लेकिन अब ऐसा टाइम आ गया है कि भाई से मिलने के लिए हमें खुछ जाना पड़ता है बाई की याद तो बहुत आती है क्योंके वो मेरे साथ भाई कामदोस ज्यादा थे हर चीज में मेरे साथ होते थे खाना पीना बाईर खेलना हर चीज के लिए हम साथ साथ जाते थे जहां पहे भी जाना होता था मत समझो हमने भूला दिया एहले खाना आज भी पुरनम आँखों से जिगरगोशों की याद में गुम उसामा ताहिर इंजीनियर बनने का खाब लेकर स्कूल गया फिर कभी वापस ना आया वालिद बेहन और भाई आज भी कियामत की घड़ी याद करके उदास शहीर की शरारतें भी मां का सरमाया बेटे को घर में ही महसूस करती हूँ सहीर असफंद की वालिदा के जखम ताजा उसकी एक खास स्मेल अभी भी घर में गुमती है अभी भी मुझे महसूस होती है हमारे आँखों में खुद हांसु आ गए ये जो बहुत मुश्किल काम था क्यूंके चोटे चोटे बच्चे खुनों में लटपत पड़े थे हमें अपने बच्चे याद आ रहे थे सानिया है एपिएस तिबी अमले के लिए भी नाकाबले फरामोश वाकिया करियर का सबसे तकलीफ दे सानिया डॉक्टर अब्दुलवाब गम से निधाल उस रोज आंसों के जड़ी में काम किया नर्स सेस्लिया आपडीता बहुत मुश्किल वक्त लेकिन हम खुद भी रो भी रहे थे और सासत पेशिंट्स को भी एटेंड का रहे थे 16 दिसंबर का जो वाकिया था वो बेशक एक तारीक और सिहतरीन दिन ता पाकिस्तान का ये वाकिया जो है तो हम कभी भी नहीं बोल सकते मरे ख्याल से इस वाकिया में मेरा भाई हरस नवाज शहीद हुआ रहे एपियस हमला जल्म की इंतिहा वाकिय में जखमी ताल्बेल्म एहमद नवास कयामत की घड़ी याद करके आज भी अफसुर्दा रेस्क्यूर कारूं की हिम्मत को सालाम सानिहा एपियस ने तारीख ही बदल दी स्कूल में दरिंदगी देशत गर्दी के ताबूत में आखरी कील साबे उप्रेशन ज़र्बे अजब में मुल्ग दुश्मन अनासिर को चुन चुन कर मारा गया उप्रेशन रद्दुल फसाद से देर पा इस्तहकाम हासिल सोला दिसंबर तच्छीद एहद का दिन सदर मुमलिकत का सानिहा एपियस पर पेगाम मासूम जानों ने लहू का नसराना दे कर कौम को मतहित किया सेक्योर्टी फोर्सिस ने देश्चतगर्दी के खिलाफ फैसला कुन मार का अंजाम दिया वजीर आजम को फखर अम के दुश्मन अंजाम के करीब आर्मी चीफ ने पंद्रा देश्चतगर्दों की सजाय मौत बीस की मुक्तलिफ सजाओं की तौसी कर दी शर्पसंद मेजर जरनिल सनावला न्याजी समय चौनते सफराद की शहादत में मुलाविस देश्चतगर्दी पर काबू पाने में फौजी अदारतों का किरदार अहां 717 केसिस में से 540 निम्टा दिये गए 310 शर्पसंदों की सजाय मौत APS, कराची एरिपोर्ट, बाचाखान यूनिवर्सिटी, बन्नू जेल, नांगा परबत, चौधरी असलम, अमजज साबरी और सबीन महमूत के कातिल अपने अन्जाम को पहुँचे मैंने एक खत लिखा है अक्वाम मुत्धा के शेक्टी जर्रल के नाम OIC की शेक्टी जर्रल से टेलेफोन पर बात भी उसे दर्खास की कि वो फिल फॉर एक OIC कांटेक्ट ब्रूट का एक मिनिस्टीरियल एकलास तलब करेगा पाकिस्तान उसको होस्ट करने के लिए तैयार है कश्मीर में बरबरियत पाकिस्तान का अक्वाम मुतहदा और OIC को खर्थ मौमला आलमी सता पर उठाने के लिए भी सिफारती राप्ते भारती मजालिम इंतहा को पहुंच चुके कश्मीरियों को बराहरास गोली अमारी जा रही है बैनल अक्वामी बरादरी फॉरी मुदाखलत करे शाह में मुद्कुरेशी की प्रेस कॉनफरंस मस्ताहकम अफगानिस्तान की जानिब अहम कदम अमरीका और तालिबान में बराहरास मुदाकरात का अगला दौर कतर में होगा दूसरा दौर दुबई में काबल हुकुमत भी शरीक होगी फ्रीक टैन को मेज पर लाने में पाकिस्तान का हमोश किरदा हम इन सब को जल्दी घर बेच के जान चलवा के हम आपको अर्ली इलेक्शन करा के और पाकिस्तान पूरे में फीपुस पार्टी की मिख्री करा के फीपुस पार्टी की हकूमत बना के दिखाएं हुकूमत सो दिन में कुछ नहीं कर सकी कबल अस वक्त इलेक्शन करवाकर हुकूमत को घर भेश देंगे आसिफ जर्दारी का बड़ा दावा जेल दूसरा घर करार जिने अठारवी तर्मीम से तकलीफ है वो दबाव डाल रहे हैं टंडू अलायार में तीर अंदाजी जिनको सिर्फ तकलीफ हमारी अठारवी तर्मीम की है और प्रेशर मुझ पर डाल रहे हैं अगर मैं अकेला मान भी जाओ आपकी बात तो पार्टी नहीं मानेगी आपने जिसको बनाया उससे क्या पाया आसिफ जर्दारी का सवाल रिफाक ने सिन का पैसा काटा गैस रोकी तो पंजाब की विजली कार्ट देंगे साविक सदर की वार्निंग पैसे कार्ट लें वो आपकी विजली कार्ट लेंगी 900 मेगावाड विजली भेज रहे हैं आपको फैसलाबाद के लिए ये काइम अली शाह साब का तोफ़ा ये नहीं मिलेगा इसका बड़ा लीडर पकड़ा जाने वाला है जिसने ग्यारा साल से सिन को लूटा था मुराद अली शाह से भी थटा शुगर मिलका सौकोड का इसाब लेंगे और अब इनका जब लीडर गिरेगा कि ये तित्तर बित्तर होंगे फांगे ये चुओं की तरह उसको सिन्वे नहीं रखना चाहिए जो भी रखा जाए पंजाब में रखा जाए वो बड़े लीडर को भूल जाओ कबलस वक्त इंतखाब का कोई चक्कर नहीं तहरीक इनसाफ का जवाब पीपस पार्टी के बड़े लीडर की गरफतारी की पेश कोई मुराद अलिशा के गर बे शकंजा सक्त होगा फिर दोश चमीम नकवी का जवाबी बार आज सिख चाग जरबारी तकली बारी फिर जरबारी काईम अलिशा की जुबान फिर फिसल गई ताबिक वजीर आला सिन्न ने तक्वीप से खिताब में आसीफ ली जरबारी को दरबारी कह दिया वसीम अख्तर सहाब कराची में बिलावल हाउस की दिवार क्यों नहीं गिराई बाबर गौरी के शादी हौल कब खत्म करेंगे खुरम शेर जमान ने जवाब मांग लिया तजावजात के खिलाफ आपरेशन गेर मुंसिफाना करार कराची वालों को छै रोज के बाद सुकून तो मिला लेकिन आरजी कल सुब आट बजे फिर चौबीस खंटे के लिए सी एंजी बंद करने का पलाएं बलोचिस्तान में इंसानी बहरान जनम लेने लगा बीस इसलाश शदीद खुशक साली की लपेट में लोग पीने के पानी को भी तरसने लगे अवाम को हुकूमती एक्दमात का इंतजार वजीर खजाना साहब ने खुद ये कहा कि ये बात मिचसे डिसकास हुई थी और मेरे इलम में थी तो मेरे खले इसके बात तो वजीर बहर की जरूरत नहीं रह जाती है विफाक ने रुपए की बेकदरी का मलबार स्टेट बैंक पर क्यूं डाल दिया मीडिया का सवाल ज्यादा क्या कहूं सब कुछ वजीर खजाना के इलम में था मरकजी बैंक के गवर्नर का जवाब कराची से सौदी एरब मुनश्या स्मगल करने की कोशिश नाकाम मुसाफिर के सामान से आठ पोतलों में भरी करोणों की आइस शीरुन बरामद मौलजीम गिरफतार मंगल तक बरकरा रहने की पेशकोई शहरी मौसम का मजा लेने पार्कों में चले आए सोला दिसंबर तारिफ का स्याह तरीम दिन 47 साल बाद भी सानिय सकूते धाका वक्त की धूल में गुम ना हो सका बाजू कटने का गम आज भी हरा कौम का माजी की गलतियों से सीखने का एहद पाकिस्तान कोकरा पार बॉर्डर खोलने को तयार है लेकिन भारत भी कदम उठाए नई दिल्ली करतारपूर खोलने को हमारी मजबूरी न समझे मसले कश्मीर हल होने तक आम का खाब पूरा नहीं हो सकता गवनस्सिन की गुफ़तब अमरीकी सदर टेक्स का पैसा पानी की तरहा नहीं बहा था ओबामा अपना खर्चा जेव से करते रहे महमानों की तवाजों का बिल भी खुद दिया वाइट हाउस मुंपली के दाने भी गिन कर पैसे लेता है साबिक अमरीकी खातूने अवल मिशल अबामा के इंटर्वियू में इंकशाफाथ आस्ट्रेलिया को हक नहीं वो मकबूजा बैतल मग्दस को तक्सीम कराए मलेशिन वजीर आजम महतीर मुहम्मद का शदीद रद्दे अमल फ्रांस में महंगाई के खलाफ इतजाच का एक मह मुकमल पीली जैकिट्स वाले पैरिस की सड़कों पर बैठ कहे मुझाहरीन की इतादाद कम हो रही है हुकुमत का दावा पक्तौन गाशा फर्मान ने यादगारे शौहदा पर फूल चड़ाए कोईटा में फ्रेंटियर कोर के जिरे तमाम रैली निकाली गए जिसमें बच्चों ने भी शरकत की शौहदा की तसावीर और सब्स हिलाली पर्चम उठा रखे थे चीश्तिया में पुलिस के दस्ते ने एपिएस के शौहदा को सला में दी सबात लेरा बुक्ती सुई खैरपूर विहाडी और चिन्योट में वाक की गई बच्चों और बड़ों ने पिशावर के नन्हे पूलों को खिराजिया की दर्पेश किया स्याल कोट, अटक, बन्नो और गिलगल समय देगर शहरों में भी दौईया तक्रीबात हुई शौहदा की याद में शमे रोशन की गई सानिया एपिएस को चार साल मुकमल हो गए हैं और इस वाके में सहीद होने वाले बच्चों के वालिदेन आज भी घम की तश्वीर बने हुए पिशावर में हमारे नुमाइदे आमिर जमील इस वक मौजूद है शहीद अस्वन खान के घर पर शहीद की वालिदा का इस हुआले से क्या कहना है आईए सुनते हैं पब्लिक स्कूल को गुजरे चार साल हो चुके हैं लेकिन उसके बावाजुद उसका गम उसी तरीके से ताज़ा है जैसे ये कल ही की बात हो इस वक मैं इसी हुआले से मौज़द हूँ अस्वन खान शहीद के घर पर जहां पर मैं देख सकता हूँ कि उसके घर में उसकी तद्थीरें जो हैं वो जाब जा लेगी हुई हैं मैं चाहूंगा अस्वन शहीद की जो वालदे हैं उससे भी हम बात कर सकें हैं और शहीद उनकी वज़द से हमारे भी अल्ला के सामने बहुत बड़े हुद्बे होंगे लेकिन पता नहीं एक तकलीफ भी होती है इसे कि मैं कहूँ के बहुत बड़ी कीमत दी है और आज तो बस एक हजीब सा वहां पर मत्तब माहूल था तमाम वार सीन जो थे वहां मुझूद थे और हम सब लिपट लिपट की दूसे सो रो भी रहे थे उस टाइम को भी याद कर रहे थे कि इतना टाइम गुजरने के बावजूद भी मत्तब वह हमसे भूले नहीं जा रहे है डुक से मेरा दिल भर गया इसे कि वहां पर सारे अगाजी बचे भी आएवे थे और से सारे असफंद के दोस्त थे बहुत शुक्रिया जी जैसा कि असफंद शहीद की वालदा ने मारे साथ अपना शेयर किया कि उन्हें का कहना यहां यहां पर उन्हें नजर आता है तो एक तरफ यहां पर जो आर्वी पब्लिक स्कूल के बच्चों के जो वालदेन हैं वो एक तरफ तो गम है उन्हें और दूसी तरफ उन्हें इस बात का फखर है कि वो शहीद बचों की माएं और वालदाइन हैं मत समझो हमने बुला दिया और अब रुख करेंगे स्यासी मनजर नामे का जहां साबिक सदर आसिफ ली जर्दारी कल भी भोले और आज भी बोले साबिक सदर आसिफ ली जर्दारी ने सवाल किया कि कट पुतलियों को क्यों लाया जाता है हकुमत ने सौ रोज में कुछ नहीं किया अगर करना चाहते तो बहुत कुछ हो सकता था टंडो अलायार में तकरीब से खिताब में उनका कहना था कि आवाम का साथ रहा तो उनको जल्दी घर भेज़ देंगे और कबल अज़ वक्त इंतखाबात कराएंगे इन दोस्तों से इल्टजा रहती है कि आप क्यूं बनाते हैं ऐसे कटप्टियों क्या फाइदा हमने भी तो हकुमत की हमें कोई इशू नहीं रहा किसी से जब भी आप आर्टिफिशली किसी को बना के लाते हैं तो वो आदमी अपने आपको समझता नहीं इसकंट उस्ते मैंनत नहीं की उस्ते कोइशिश्ट नहीं की उस्ते टाकत नहीं देखी उसको समझ नहीं आती है अचाने कि जड़ तमने अगर अगर आप बीवी काग पर थे से कम करने जाएंगी त्रकी औरते मारेंगी बहु creepste ज्यादा सख्त हैं, ज्यादा मजबूत हैं, नौसो मेगवाट बिज्री भेज रहे हैं आपको फैसलाबाद के लिए, ये काई मिली शाहसाब का तोफाई ये नहीं मिलेगा, आप ठीक है, इनके पैसे काट लें वो आपकी बिज्री काट लेगी, आप हमारी गैस ले जाएं, ह समझ नहीं हैं, और इनको ना मांगना आता है, ना दिखाना आता है, ना देना आता है, ये सिर्फ लेने वाले हैं, अवाम का साथ रहा, तो हम इन सब को जल्दी घर बेच के और इन्शाला इन से जान चुरुआ के हम आपको ऐली एलेक्शन करा के और पाकिस्तान पूरे में पीपस पार्टी की मिक्षी करा के पीपस पार्टी की हकूमत बना के दिखाएंगे। का इए पार्टी कराची के इनौपल के सरकारी स्कूल में न्यूजिस कान्फरेंस करते हुए सिंधेस्थ एस्कूल पानी की लाइन पर तामीर किया गया है और यहां कच्रा भी फेका जाता है गुजिशता हफते पीटी आई ने स्कूल की बेहतरी के लिए अग्दमाद चुरू किये जिस पर स्कूल इंतिजामिया का तबादला कर दिया गया फिर दोया है ये स्कूल इसकी दिवारे धोई हैं इसके क्लासरूम दो के सब स्कूल करके गए और ये सब करने की सदा उन दो प्रिंस्पल और वाइस प्रिंस्पल को मिल गई फिर दोश शमीम नकवी का कहना था कि एक तरफ तो जेल वाले कमरे से शेहत और जैतून तो दूसी तरफ अवाम का तेल निकल रहा है एक सबाल के जवाब में उन्होंने कबलस वक्त इंतखाबाद को रद करते हुए पीपलस पार्टी के बड़े लीडर की ग्रिफ्तारी की पेशगोई कर दी फिर दोश शमीम ने वजीर तालीम सिंध के अपने बच्चे के सरकारी स्कूल में दाखले पर कहा के शायर वही एक स्कूल इसकाबिल होगा वरना तो